29 मार्स 2016 को संराजर्स हैदरबाद ने पहली बार IPL का खिताब गीता था बैंगलोर में हुए फाइनल मुकाबले में संराजर्स हैदरबाद ने रोयल चेलंजर्स बैंगलोर को आठ रनों से हराते हुए खिताबी जीत दर्ज की थी यह तीसरा मुका था जब रोयल चेलंजर्स बैंगलोर की टीम फाइनल में पहुची लेकिन खिताब नहीं जीत पाई फाइनल में संराजर्स हैदरबाद ने टोस जीत कर पहले बले बाजी का फैंसला लिया संराजर्स हैदरबाद के कप्तान डेफिट वोरनर और सिखर धवन ने पहले विकिट के लिए 63 रन जोड़े इसी स्कोर पर धवन 28 रन बनाकर आउट हुए कप्तान डेफिट वोरनर ने भी पहतरीन बले बाजी करते हुए सांदा अर्धसतक जड़ा वोरनर ने 38 गेंदों में 8 चोके और 3 चको की मदद से 69 रन बनाए और वो 14 ओबर में 125 के स्कोर पर आउट हो गए और यहां से संराजर्स हैदरबाद को अच्छे अंद की जरूरत थी डेविट वोरनर के आउट होने के बाद यूबराद सिंग ने बल्ला समाला यूबराद सिंग ने 23 गेंदों में 4 चोके और 2 चको की मदद से 38 रन बनाए और वो भी 17 ओबर के 148 के स्कोर पर आउट हो गए डीपा कुड़ा और मनन होजा भी जल्द आउट हो गए हाला कि बेन कटिंग ने 15 गेंदों में 3 चोके और 4 चको की मदद से 49 रन बनाए कटिंग ने सेन वोर्ट सन के आखरी ओबर में 3 चके और एक चोका लगाया इसी की बदोलत संराजस हैदरबाद ने 7 विगिट के नुष्कान पर 208 रन बनाए 209 रनों के लक्स का पीछा करने उत्री रोयल चलेंजर्स बेंगलोर के कप्तान पिराट कोली और क्रिस गेल ने टीम को बहतरिन शुरुवात दिलाई दोनों इस खिलारियों ने हर्स तक लगाए और 114 रनों की पहले बिखिट के लिए साजेदारी की इस इससी पर ऐसा लग रहा था कि बेंगलोर की टीम हासानी से मेच जीत जाएगी हाला कि समराजस हैदराबाद ने जबर्चस वाफसी करते हुए आर्सीबी के उपर दबाव डाला और रोयल चलेंजर्स बेंगलोर की टीम की तरफ से क्रिस गेल 38 गेंदों में 4 चोके और 8 चकों की मदद से 76 रन बनाकर आउट हो गए इसके बाद बिराट कोली 35 गेंदों में 5 चोके और 2 चकों की मदद से 4 रन बनाकर पवेलियन लोट गए अब RCB की तरफ से बल्ले बाजी करने आए एबीडी विलियर्स ने 5 रन, सैन वोर्ट सन ने 11 रन और केल राहूल ने 11 रन और ये सारे खिलारी फुलोप रहे अंत में RCB की टीम 20 ओबर में 7 विकिट के नुश्कान पर 200 रन बना सकी और 8 रनों से फाइनल को हार गई बेन कटिंग को 49 रन और 2 विकिट लेने के लिए ओल राउंडर परदर्शन के लिए प्ले ओफ दा मेच चुना गया और बिराट कोली ने उस टूनामेंट में 4 सतक लगाए लेकिन फिर भी अपनी टीम को खिताबी मुकाबला नहीं जीता पाए आपके मुताबिक खिताबी हार का कौन सा प्लेयर जिम्मेदार होगा और साथ ही आपको संराजर्स हैदरबाद की जीत कैसी लगी कमेंट करके अपनी राई जरूर दे वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें